का दिखाई गई है, जिसमें एक आदमी जंगल से भाग रहा है। इस आदमी का नाम एलोशा था और फिर एक रानी दिखाई देती है। वो अपने जादू से एलोशा को पत्थर में बदल देती है। यह रानी एक जादुई जगह खोजना चाहती है और एलोशा इसके बारे में जानता है, लेकिन वो इस जगह की रक्षा करना चाहता है। वो यह बात रानी को नहीं बताना चाहता, इसलिए वो उसे पत्थर बना देती है। एलोशा का एक साथी रानी से बचकर पानी में कूद जाता है। यह दिखाया गया है कि रानी ने कई लोगों को पत्थर का बनाया है और फिर मुख्य पात्र इवान दिखाई देता है। वो एक जादूगर था और बचपन से ही अपने परिवार से अलग रहता था। इस बारे में हमें बाद में पता चलेगा। इवान अलग अलग रीति रिवाजों को निभाते हुए लोगों का मनोरंजन करता है। यह उसका पेशा है। इवान एक बूढ़ी औरत से मिलता है जब वो अप, इवान एक बूढ़ी औरत से मिलता है जब वो अपने शो के बाद घर लौट रहा था। वो उसे बताती है कि वो जल्द ही दूसरी दुनिया में होगी। इवान बूढ़ी औरत को इग्नोर करता है और घर पहुंच जाता है। इवान अपने घर पर अकेला रहता है और एक नौकरानी थी जो उसके घर की देखभाल करती थी। महिला के साथ इवान की मुलाकात हुई और उसने महिला को बताया कि उसके घर में काली शक्ति है। ऊर्जा के कारण उसका पति उसे धोखा दे रहा है। इवान उस महिला के घर काली शक्ति को दूर करने के लिए एक अनुष्ठान करता है। महिला इवान को बदले में भारी रकम देती है। एक दिन एक महिला डॉक्टर इवान से उसके जादू के बारे में सुनकर संपर्क करती है। वो बताती है कि उसका मरीज एक बच्चा है जो लंबे समय से कोमा की स्थिति में है। डॉक्टर उसे होश में लाने की कोशिश करते हैं। वो बच्चा किसी भी दवा का जवाब नहीं दे रहा है। महिला डॉक्टर इवान से बच्चे को जगाने के लिए एक अनुष्ठान करने के लिए कहती है। इवान बच्चे को देखता है और कहता है कि वो उस बच्चे को ठीक नहीं कर सकता। वो जा रहा था और इवान भी बच्चे के लिए बुरा महसूस कर रहा था। वो अपने बचपन को याद करता है जब वो छोटा था और अनाथालय में रहता था। बच्चों ने उसे चिढ़ाने के लिए एक कमरे में बंद कर दिया है। इवान ने पिन की मदद से दुकान खोली और अभी भी उसके पास पिन है। वो पिन को आज भी अपने लिए लकी मानते हैं। वो रेस्टोरेंट में बैठा था और महिला का पति आ गया, जिसके घर में इवान ने रस्म निभाई है। इवान अपने पहरेदारों को देखते हुए उसके इरादों को समझता है। वो तुरंत वहां से भाग जाता है। वो एक स्लाइड में चला गया और चौंकाने वाली बात यह थी कि वो दूसरी तरफ से एक जंगल में पहुंच गया। वहां पहुंचकर इवान सब कुछ चौंकते हुए देख रहा था और इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता वो आदमी वहां पहुंच गया। आदमी को फिल्म की शुरुआत में दिखाया गया है। वो आदमी जो रानी से बच गया और वो आदमी इवान को बताता है कि वो अब दूसरी दुनिया में है। वो इवान से कहता है कि उसके माता पिता ने उसे छिपाने के लिए कहा।
इवान उसे समझ नहीं पाया और फिर वहाँ जादू देखकर चौंक जाता है। बूढ़ा इवान को एक अंगूठी देता है और उसे इस जगह को बचाने के लिए कहता है। इससे पहले कि इवान बूढ़े से कुछ पूछ पाता, उसे एक तीर मार दिया गया। इसकी वजह से बूढ़ा मर जाता है। कुछ पहरेदार घोड़ों पर सवार होकर वहां पहुंचते हैं। वे इवान को अपने साथ ले गए और वे राजा के पहरेदार थे। वे इवान को अपने राजा के पास ले आते हैं। हाथ में अंगूठी देखकर राजा इवान से कुछ नहीं कहता। वो हाथ छुड़ाता है। राजा इवान से कहता है कि वो उसका भाई है। वो बचपन में खो गया था और इवान से मिलकर खुश था। वो इवान को सभी से मिलवाता है। वो इवान को उस रानी से मिलाता है जिसे फिल्म की शुरुआत में दिखाया गया है, जिसने अपने जादू से एलोशा को पत्थर में बदल दिया था। रानी इवान को महल दिखाने के लिए ले जाती है। उसने चालाकी से उसे एक लॉकर में बंद कर दिया। इवान उस तिजोरी में कोशी नाम के एक आदमी से मिलता है। उसके शरीर के अंग अलग अलग बर्फ में फंस गए थे। वो आदमी इवान से कहता है कि मैं जानता हूँ कि तुम कौन हो और तुम कहाँ से आए हो। इवान उस आदमी से पूछता है कि मेरे आने का कारण क्या है। वो आदमी कहता है कि तुम एलोशा के बेटे हो, इसलिए तुम्हें यहाँ लाया गया है। बातचीत के दौरान एक और कैदी को वहाँ लाया गया। वो एक डायन थी और फिर इवान उस आदमी से पूछता है कि क्या वो अपनी दुनिया में वापस जा सकता है। बर्फ में फंसा आदमी इवान से कहता है कि उसे इसके लिए एक जादुई तलवार की ज़रूरत है। केवल एलोशा का बेटा ही उस जादुई तलवार को खोज सकता है। वो कहता है कि मैंने भी एक बार उस तलवार को उठा लिया है, इससे मैं अमर हो गया हूँ। शूरवीरों ने हम पर हमला किया है और हमें कैदी बना दिया है। जेल में एक लड़की आती है जब रात को सब सो रहे होते हैं। लड़की का नाम नेल्सी रखा गया और जेल में चुड़ैल अपने जादू से सभी को मदहोश कर देती है। नेल्सी बर्फ में फंसे व्यक्ति को रिहा कर रही थी। वो उसके शरीर के अंगों को जोड़ती है। वो आदमी इवान से रिहा होने के बाद उसके साथ चलने के लिए कहता है, क्योंकि उन्हें विश्वास है कि इवान उनकी मदद करेगा। इवान अपना सामान उठा रहा था और फिर गलती से घंटी दबा देता है। घंटी बजते ही गार्ड वहां पहुंच जाते हैं। नेल्सी ने गार्डों से की लड़ाई और वे पहरेदारों का ध्यान भटकाते हुए वहां से भाग जाते हैं। जब रानी को पता चला कि सभी जेल से भाग निकले हैं, वो उन्हें पकड़ने के लिए चलती है। वे बहुत दूर चले गए हैं। अगले दिन रानी यह बात राजा को बताती है। राजा नहीं जानता कि उसके भाई को रानी ने कैद कर लिया है।
राजा को लगता है कि उसके भाई ने उसके खिलाफ जाते हुए उसकी मदद की है। वो आदमी जिसे उन्होंने बर्फ में फंसा दिया। दूसरी तरफ इवान, नेल्सी और कोशी को दिखाया गया है। वे डायन के घर पहुँच गए हैं। वहाँ पहुंचकर इवान उनकी परेशानी बढ़ा देता है। डायन के घर में गलती से आग लगा देते हैं। चुड़ैल उग्र हो जाती है, लेकिन कोशी कहते हैं कि उन्हें खोजने के लिए इवान की आवश्यकता होगी। वे आगे बढ़ते हैं और इवान अपनी यात्रा का आनंद ले रहा था। वे एक झील तक पहुँचते हैं और एक रक्षक से कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। नेल्सी अपने लुक से उन्हें इम्प्रेस करने की कोशिश करती है। नेल्सी वापस चली जाती है जब उसे पता चलता है कि यह एक मेढक जैसा प्राणी है। चुड़ैल खुद को एक सुंदर महिला में बदल लेती है और रक्षक इससे प्रभावित हो जाता है और उनकी मदद करने के लिए सहमत हो जाता है। रानी भी वहां पहुंचती है और उसे पता चलता है कि मेढक जैसा प्राणी उनकी मदद कर रहा है। रानी यह संदेश अपने राजा को भेजती है। वे एक गुफा में पहुंचे और वहां एक विशालकाय प्राणी सो रहा था। वे इसे परेशान किए बिना आगे बढ़ते हैं। इस बीच इवान का फोन बजना शुरू हो जाता है और विशाल प्राणी जाग जाता है। विशाल प्राणी इवान पर हमला करता है। नालसी मेढक जैसे प्राणी से मदद मांगती है और असल में वो एक शूरवीर है। इवान को पता चलता है कि विशालकाय एक महिला है। वो उसे अपने गीत से प्रभावित करना शुरू कर देता है। उन्हें वहां से जाने का समय मिल जाता है। आगे बढ़ते हुए वे एक झील पर पहुंच जाते हैं। कोश्ची मेढक जैसे प्राणी को मछलियों को नियंत्रित करने के लिए कहता, ताकि वे झील को आसानी से पार कर सकें, लेकिन वो वहां की मछलियों से डरकर भागता है। इस दौरान कोशी और नेल्सी भी लड़ने लगते हैं। नेल्सी छोड़ देता है और कोशी इवान को उसकी कहानी बताती है जैसे वो चली गई। वो बताता है कि राजा नेल्सी को पसंद करता है और रानी को इस वजह से नेल्सी से जलन होती थी। रानी ने बदला लेने के लिए नेल्सी के परिवार वालों को मेढक बनाया है। रानी के जादू को उलटते हुए चुड़ैल ने उसकी मदद की और उन्हें इंसानों में बदल दिया। वो एक खरगोश को नेल्सी के पास ले जाता है ताकि वो उसे राजी कर सके। नेल्सी उस खरगोश से डर जाती है। खरगोश रानी में बदल जाता है और रानी के पहरेदार उन्हें घेर लेते हैं। पहरेदारों से बचने के लिए वे एक कुएं में कूद जाते हैं। वे इलाके को जाम कर देते हैं। मेढक प्राणी भी कुछ ही देर में वहां पहुंच जाता है। डायन को देखकर क्रोधित हो जाता है। चुड़ैल ने उन्हें धोखा दिया है। जीव उनकी मदद करता है। वो रानी का सामना करने के लिए वहीं रुक जाता है। रानी मेढक प्राणी का अंत कर देती है। वे दूसरे रास्ते पर चले जाते हैं। इवान अपनी दुनिया में वापस जाना चाहता है, लेकिन नेल्सी इससे खुश नहीं था, क्योंकि वो इवान को पसंद करती है। अगले दिन जब वे जागे तो रानी अपने रक्षकों के साथ वहां मौजूद थी।
नेल्सी रानी के पहरेदारों से लड़ती है। लड़ाई के दौरान नेल्सी ऊंचाई से गिर जाता है, लेकिन मेढक बनकर भाग जाता है। रानी वहां से इवान को ले जाती है। इवान रानी को विचलित करते हुए रास्ते से भाग जाता है। भागते भागते वो मार्ग पर पहुंचता है, वहां अनेक तलवारें थीं। रानी भी वहां पहुंच जाती है। वो अपने जादू से इवान पर हमला करती है। इस दौरान इवान को असली तलवार मिल जाती है और तलवार के कारण रानी को आसानी से समाप्त कर देता है। बाद में वो कोशी को तलवार देता है। कोशी उसे धोखा देता है और राजा के साथ तलवार बदलना चाहता है, सिर्फ एक पत्थर की खातिर। यहाँ हमें पता चला कि इस मास्टरमाइंड के पीछे राजा का हाथ था। वो अपनी तलवार और पत्थर की मदद से अमर होना चाहता था, लेकिन राजा कोशी को धोखा देता है। जैसे ही राजा कोशी नेल्सी पर हमला करता है, वो वहां पहुंच जाता है। उस पर हमला करते हुए नेल्सी तलवार को दूर तक फेंक देता है। वो अब इवान उस तलवार को उठाता है और अपनी वास्तविक दुनिया में चला जाता है। इवान अपनी वास्तविक दुनिया में पहुंचकर खुश नहीं था। वो सोचता है कि उसे नेल्सी को इस तरह नहीं छोड़ना चाहिए। वो फिर से उस स्लाइड पथ से आगे बढ़ता है। इस दौरान गार्ड ने उसे पकड़ लिया। राजा अपना जादू पूरा करने वाला था, लेकिन इवान आता है और राजा को गोली मार देता है। जब राजा इवान को ख़त्म करने के लिए आता है तो एक अजगर आता है। इससे इवान और इवान को नेल्सी को रिहा करने का समय मिल जाता है। नेल्सी ने इवान से कहा कि अगर वो राजा के पत्थर को तोड़ देगा तो राजा जल्द ही मर जाएगा। राजा इवान से विचलित हो गया और अपनी तलवार एक तरफ रखते हुए इवान से लड़ने लगा। दूसरी ओर रानी और नेल्सी भी लड़ रहे थे। इवान को रानी का पता चलता है और राजा ने उसके पिता को एक पत्थर बना दिया है। इस दौरान कोशी ने पत्थर उठा लिया। ऐसा लगता है कि कोशी उसके लिए पत्थर का इस्तेमाल करेगा, लेकिन वो अपनी तलवार से पत्थर को तोड़ देता है। इसके कारण कोशी और राजा की मृत्यु हो गई। रानी भाग जाती है। राजा के मरते ही लोग पत्थर हो गए, ठीक हो गए। उनमें इवान के पिता भी शामिल थे। वे एक दूसरे को देखकर भावुक और खुश हो जाते हैं। इवान ने फैसला किया कि वह इस दुनिया में अपने पिता के साथ रहेगा। बाद में उन्होंने नेल्सी से शादी कर ली। एक दिन इवान वापस अपनी दुनिया में चला जाता है। वो कॉमा के ड्रिंक को जादुई पेय बनाता है। इससे बच्चा ठीक हो जाता है। इसके साथ ही फिल्म खत्म हो जाती है।